नमस्कार मैं हूँ सैप खान और आप देख रहे हैं हैं एचे नियूस आईए नजे डालते हैं आज की एक खास खबर पर वसई विरार धीरे धीरे लासो का डंपिंग राउंड बनता जा रहा है जहां आए दिन अलग अलग जगों पर लासो के मिलने का सिल्सिला समाप्त ही नहीं हो रहा ऐसा ही एक तार्या मामला फिल सामने आया विरार पुर्व के गुरुदत नाना नानी पार्क के पीछे वह गनेश कॉंप्लेक्स के पास का जहां भरे पानी में एक 24 से 25 वर्ची युवा का सो बरामद हुआ है वहीं स्थानी को द्वारा विरार पुलिस को इसकी जानकारी दी गई वहीं पुलिस ने घटना इस्थल पर पहुँच कर सो का पंच नामा कर उसे एम्बुलेंस की मदद से पोस्ट मार्टम के लिए बेज दिया है वहीं पुलिस ने सो की सिनाक्त मदन संजाल के रूप में की गई वहीं मदन मूल रूप से नेपाल का रहने वाला था और नाला सो पारा पूर्व के अचोले इस्थित स्वागत बार एंड रेस्टोरेंट में वेटर के काम करता था मदन गुरुवार को रात साले साथ से आड बजे के दर्मयान पेट दद बता कर बाल से छुट्टी लेकर निकला और रात के दस बजे के आसपास अचोले में अपने चाचा से मिला और उसके बाद उसे एक फोन आया और वो वहाँ से चला गया तब से मदन लापता था जिसका सो विरार पुर्वे स्थित नाना नानी पार्क के पीछे पानी में तैरता मिला अब सवाल यह उटता है कि मदन को वो आखिरी फोन किसने किया था उसका मुबाइल फोन आखिर कहा है और यह हत्त्या है या कुछ और इन सारे सवालों के जवाब विरार पुलिस जाच के बाद ही देगी इस है वसाई विरार किया एक रिपोर्ट